हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे channel physics by Amit Khurana sir. और दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं हम कि एनसीईआरटी में से फिजिक्स के कौन-कौन से जो टॉपिक हैं वो रिड्यूस कर दिए गए हैं, कट कर दिए गए हैं, जो आपको इस साल नहीं पढ़ने। एनसीईआरटी ने कुछ एक जो टॉपिक हैं वो आपके रिड्यूस कर दिए हैं भाई, ठीक है, वो आपको अब बिल्कुल भी नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। सिलेबस में इनके अलावा जो टॉपिक बच जाएँगे वो कौन-कौन से हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। पहले तो हम दोस्तों ये डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से जो टॉपिक हैं एनसीईआरटी ने आपके सिलेबस में से कट कर दिए गए हैं, रिड्यूस कर दिए गए हैं। दोस्तों one by one, plus one और प्लस टू दोनों के टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से कट कर दिए गए हैं भाई आपके सिलेबस में से और जो आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ने हैं, ठीक है दोस्तों। तो हम वन बाय वन चैप्टर के ऊपर आएँगे, कौन-कौन से टॉपिक हैं जो आपके कट कर दिए गए हैं। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल आते हैं भाई आपका जो फर्स्ट चैप्टर है फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट, जिसका फर्स्ट चैप्टर आपके पास आता है फिजिकल वर्ल्ड के नाम से। यहाँ पे देखिए कौन-कौन से जो टॉपिक हैं दोस्तों कट कर दिए गए हैं। 1.1 टॉपिक था एनसीईआरटी में, जब आप लोग देखोगे तो क्लियर हो जाएगा कि ये टॉपिक का नाम क्या था। What is physics, थोड़ी सी फिजिक्स के बारे में इंफॉर्मेशन थी। जो सेकंड टॉपिक था वो था भाई scope and excitement of physics. Third topic था फिजिक्स टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी के नाम से था। और जो फोर्थ आ रहा है फंडामेंटल फोर्स इन नेचर, और फिफ्थ आ रहा है नेचर ऑफ फिजिकल लॉ। दोस्तों फर्स्ट चैप्टर में से ये जो टॉपिक है वो आपके बिल्कुल कट कर दिए गए हैं, जो आपको इस बार नहीं पढ़ने हैं दोस्तों। तो आते हैं सेकंड चैप्टर में हमारे पास कौन-कौन से टॉपिक है कट कर दिए गए हैं। तो जो सेकंड चैप्टर का हमारा नेम था वो था यूनिट एंड मेजरमेंट। यहाँ से जो टॉपिक कट कर दिए गए हैं भाई वो 2.3 measurement of length, 2.4 measurement of mass, 2.5 measurement of time, 2.6 accuracy, precision, instrumental and error in measurement. ये टॉपिक दोस्तों एनसीईआरटी ने आपके सिलेबस से बिल्कुल कट कर दिए हैं, आपको नहीं पढ़ने हैं। एक्सरसाइज में से इनसे रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स थी जैसे 2.13, 2.14, ये सब भी आपको नहीं करनी है। तो थर्ड चैप्टर के ऊपर आते हैं जो था हमारा मोशन इन स्ट्रेट लाइन, ठीक है। यहाँ यहाँ से कौन कौन से टॉपिक डिस्कस कर दिए गए हुए हैं, position, path length and displacement, ठीक है, और average velocity and average speed cut कर दिया गया है, रिलेटिव वेलोसिटी कट कर दिया गया है, और एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन है जो आपके यहाँ से कट कर दिए गए हैं। लेकिन थोड़ा सा दोस्तों आपको जो बेसिक पार्ट है वो यहाँ पढ़ना पड़ेगा, जैसे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट हो गया, ये टोटली बेसिक पार्ट आ गया हमारे स्पीड का, वेलोसिटी का, ग्राफ से रिलेटेड। तो ये टॉपिक आपको डिस्कस करना पड़ेगा। एनसीईआरटी ने कट तो कर दिया, पता नहीं पूरी तरह से इसने को कट क्यों किया है, जबकि ये आपका बिल्कुल बेसिक पार्ट था। इसके बिना आप नेक्स्ट पोर्शन कोई भी डिस्कस नहीं कर सकते हो। तो ये पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है भाई।
चलिए आते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर, जो हमारे पास नेक्स्ट आता है chapter number four motion in plane. यहाँ पे भी रिलेटिव वेलोसिटी दोस्तों, रिलेटिव वेलोसिटी हमारी स्ट्रेट लाइन मोशन में भी आती है और प्लेन में भी आती है, ये कट कर दिया गया है अभी। और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे यहाँ दिए हुए हैं 4.12 से लेके 4.14 तक, 4.26 से लेके 4.32 तक, ये भी दोस्तों आपका कट कर दिया गया है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, जो भी अपना है chapter number five laws of motion के नाम से। ठीक है, अभी यहाँ पे हमारे पास क्या है, सिर्फ एक्सरसाइज कट की गई है, इसके अलावा कुछ भी कट नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम चैप्टर नंबर सिक्स के ऊपर, जो अपना है वर्क एनर्जी एंड पावर। यहाँ से भी कुछ टॉपिक कट कर दिए गए हैं, like various form of energy of law of conservation of energy. Law of conservation of energy का टॉपिक था, शायद वो मैकेनिकल एनर्जी का था, वो यहाँ से कट कर दिया गया है। आपको जो भी नई एनसीईआरटी आपकी बुक आएगी वो इन सिलेबस को रिड्यूस किए हुए ही मिलने वाली है। दोस्तों कोशिश करना जो आपकी पुरानी बुक है उसे परचेज मत करना, अगर करते भी हो तो नई बुक को देख के कौन कौन से टॉपिक आपके रिड्यूस हुए हैं उनको वहां से कट कर लेना भाई। दोस्तों आते हैं हम कहाँ पे, चैप्टर नंबर सेवन के ऊपर। यहाँ से कौन कौन से टॉपिक है वो कट कर दिए गए हैं भाई। चैप्टर नंबर हमारा system of particle and rotational motion, theorem of perpendicular and parallel axis, ये काफी अच्छी थ्योरम्स थी जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए हमारी काफी हेल्प करती थी। रोलिंग मोशन ये भी कट कर दिया गया, और साथ में जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं टेन पॉइंट सेवन दिया हुआ है भाई हमारे पास, सॉरी एग्जाम्पल नंबर टेन दिया हुआ है, और सेवन एट एटीन से सेवन पॉइंट नाइन दिया हुआ है, सेवन पॉइंट टू, ये सारे टॉपिक हमारे पास जो यहाँ से कट कर दिए गए हैं दोस्तों। नेक्स्ट चैप्टर अपने पास है अभी ग्रेविटेशन, यहाँ से भी कुछ एक टॉपिक कट कर दिया गया अभी, like geo stationary and polar जो हमारा बेसिक टॉपिक था, जो बेसिक चीजों को स्टडी करने में हमारी हेल्प करता है भाई। वेटलेसनेस, तो ये तो हमारे पास खाली एक डेफिनेशन थी जो कट कर दिया गया, और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे उसको भी यहाँ से कट कर दिया गया है दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं भाई, जो अपने पास क्या नाम है भाई, मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड। सबसे ज्यादा मास का चैप्टर हमारे पास ये है। यहाँ से इलास्टिक बिहेवियर ऑफ सॉलिड के नाम से कट कर दिया गया है। Determination of Young modulus of the materials of the wire, ये बच्चे वायर को फाइंड करने के लिए यंग मॉडुलस यूज होता है, सिर्फ वही कट किया गया है, लेकिन इसका जो बेसिक पार्ट है वो आपके सिलेबस में रहेगा। इसके नेक्स्ट पार्ट के ऊपर आते हैं बच्चे, तीन पार्ट हैं इस चैप्टर के हमारे पास। एक आता है mechanical property of solid, second आता है अपने पास प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड, थर्ड आता है थर्मल प्रॉपर्टी। ये सेवंथ यूनिट है, उसके टोटल तीन चैप्टर हमारे पास हैं। और जो टेंथ चैप्टर है सेवंथ यूनिट का, यहाँ से क्या क्या कट कर दिया गया है भाई आपका venturi meter, blood flow, detergent, surface tension, ये सारी एप्लीकेशंस हैं हमारे पास भाई जिसको कट कर दिया गया है। नेक्स्ट है thermal properties of matter, green house effect, तो बेसिक प्रोपोर्शन है जो आप ऑलरेडी पढ़ते आ रहे हो, ठीक, इसके बारे में नॉलेज भी है, कट कर दिया गया, इससे हमें कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला दोस्तों।
नेक्स्ट थर्मोडायनामिक्स, इसमें से टॉपिक जो heat engine, refrigerator, heat pump, ये टोटली बेसिक पार्ट आपका क्लियर कर दिया गया है भाई। काफी हद तक ये आपके जो बेसिक्स था डेली लाइफ से उसको क्लियर करता है, इसको भी यहाँ से उन्होंने कट कर दिया गया। पता नहीं उन्होंने इसका जो टॉपिक है वो क्या सोच समझ के बनाए हैं भाई, ठीक है। बाकी मेरे जितने भी बोर्ड्स हैं उनसे ये गुजारिश है अभी कि एक जो टेक्निकल सब्जेक्ट है वो आपके सिलेबस में जरूर इंक्लूड किया जाए, क्योंकि जो टेक्निकल इंफॉर्मेशन है वो आपको स्टार्टिंग से आनी चाहिए। सिक्स्थ क्लास से एक टेक्निकल सब्जेक्ट है जो बच्चों के लिए ऐड कर देना चाहिए, ठीक है जी। बाकी वो तो गवर्नमेंट है, उनकी इच्छा है भाई। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम chapter number 13 kinetic theory of gases. यहाँ से स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का टॉपिक कट कर दिया गया है, खाली वाटर के लिए यूज किया हमारे पास, लेकिन बेसिक रहेगा, स्पेसिफिक होती क्या है अपने पास। चैप्टर नंबर 14 के ऊपर आते हैं, यहाँ से damped oscillation, harmonic motion cut कर दिया गया है, टोटली थ्योरेटिकल पोर्शन था अभी, फोर्स ऑसिलेशन एंड रेजोनेंस ये भी कट कर दिया गया है, और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो भी कट कर दिए गए हैं, जो नीचे आपको एग्जाम्पल दिखाई दे रहे होंगे दोस्तों। और लास्ट और फाइनल चैप्टर आता है 15 अपना वेव के नाम से, यहाँ से क्या कट कर दिया गया है अभी, डॉपलर इफेक्ट कट कर दिया गया है अभी, ये भी आपका एक बेसिक पार्ट था जो आपके डेली लाइफ से उठाया गया था, इन्होंने इसे भी कट कर दिया गया है भाई। क्लियर है, I think समझ में आ गया होगा। चलिए, तो ये पोर्शन है जो आपका कट कर दिया गया है फिजिक्स 11th का। इसके अलावा अगर आपको जानना है कि आपके सिलेबस, चाहे आपका सिलेबस कोई भी हो, कोई भी सब्जेक्ट है, किस सब्जेक्ट का कौन कौन सा पोर्शन रिड्यूस हुआ है 11th और 12th का, तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए कमेंट बॉक्स के अंदर, तो उसका सिलेबस भी आपको करवा दिया जाएगा, क्या क्या सिलेबस यहाँ से रिड्यूस आपका हो चुका है दोस्तों। I think आपको समझ में आ गया होगा क्या क्या सिलेबस आपका रिड्यूस हो चुका है दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो में जो हम करने वाले हैं, क्या क्या सिलेबस आपका आने वाला है, अभी तो हमने डिस्कस किया क्या रिड्यूस हुआ है, और नेक्स्ट डिस्कस करेंगे क्या आपका आने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। काफी वीडियो जो है हम टॉपिक्स से रिलेटेड हमने डाली हुई हैं, ठीक है, काफी यूनिट्स डाली हुई हैं, तो जो भी आपको टॉपिक समझ में ना आया अपने क्लासरूम में यहाँ से पढ़ सकते हो। अगर आपको कोई भी ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करनी है या ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करनी है तो उसके लिए मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हो। जो व्हाट्सएप नंबर है या एक telegram का हमारा ग्रुप भी है वो आपको मिल जाएगा अभी कहाँ पे, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो आज के लिए गुड बाय दोस्तों।